गुरु जी चरणों में सतत प्रणाम गुरु जी।
खुश रहिए।
गुरु जी चार युग हुए, सतयुग, त्रेता, द्वापर, कलयुग।
ठीक है।
त्रेता में भगवान राम ने जन्म लिया और द्वापर में श्री
हम्म। थोड़ा शांति मैया।
और द्वापर में गुरु जी भगवान कृष्ण और कलयुग में कल कल्कि प्रभु जन्म लेंगे।
हाँ।
तो सतयुग में क्या ऐसा कुछ नहीं हुआ जो
सतयुग में वामन भगवान आए, सतयुग में नरसिंह भगवान आए, सतयुग में कच्छप भगवान आए, सतयुग में धनवंतरी भगवान आए, सतयुग में मोहिनी भगवान आए, सतयुग में कपिल भगवान आए।
अच्छा सतयुग में, अच्छा अच्छा, अच्छा, ये सब सतयुग में है।
ये सब सतयुग में है।
बस इतना गुरु जी।
खुश रहिए। वो भैया को माइक दीजिए।
राधे राधे गुरु जी।
राधे राधे।
गुरु जी एक बात बताइए कि जो हर एक जो भी नौजवान आदमी मरता है तो प्रेत योनि में ही जाता है कि मतलब कुछ उसका फंडा अलग है?
पापी मरेगा तो प्रेत बनेगा, पुण्यात्मा मरेगा तो मोक्ष को प्राप्त कर लेगा। वो तो अपने अपने कर्मों पर निर्भर करता है कि हमने जीवन जीते जी कर्म कैसे किए हैं।
तो गुरुजी मतलब भूत प्रेत होते हैं बिल्कुल।
हाँ, भूत प्रेत होते हैं, होते हैं।
और, और गांव, गांव, गांव समाज में
अभी ये जो कथा चल रही है ना, इस कथा के जो हमारे यजमान जी हैं, उनकी बेटी अभी प्रेत से ग्रसित है, यहाँ बैठी है, उसको प्रेत आते हैं, आज ही कथा में आए थे।
जी,
और उस प्रेत ने ही बोला था कि वृंदावन जाके भागवत सुनोगे तब मेरा उद्धार होगा। तो उस लड़की के अंदर प्रेत ही बैठ बैठ के भागवत सुन रहा है अभी इस कथा के जो यजमान हैं।
तो गुरुजी अगर <clears throat> कोई प्रेत आत्मा से दुखित है, कष्ट में है, तो उसके लिए क्या करना चाहिए यहाँ पे आके?
हम्म। भागवत प्रेत बाधा को समाप्त करना है, प्रेत पीड़ा को, तो केवल भागवत, केवल भागवत उपाय है। धुंधकारी प्रेत बन गया था तो भागवत सुनवाई गई थी।
हम्म, तो भागवत सुनने से मतलब ये सब कष्ट दूर हो जाता है।
भागवत सुनने से प्रेत की मुक्ति हो जाएगी।
अच्छा ठीक है,
ठीक है, खुश रहिए। सवाल, खड़े हो जाओ बेटा, खड़े हो जाओ, इनको दीजिए माइक, खड़े हो जाओ, इनको दीजिए।
अच्छा लो लो।
गुरुजी राधे राधे।
राधे राधे।
गुरुजी मुझे आपकी कथा बहुत अच्छी लगती है।
क्या अच्छा लगा?
जो भी आप बोलते हो बहुत अच्छा लगता है।
जैसे?
जैसे आप बोलते हो गुस्सा नहीं करना, तो अब थोड़ा थोड़ा कंट्रोल हो रहा है।
अच्छा,
और जैसे ये मेरा लड़का है दस साल का, ये नहीं सुनता पर मैं चलाती हूँ तो ये सुनता है। तो बहुत सी बातें ये आपकी मतलब मा-, माइंड में रख लेता है, गुरुजी ने ऐसे बोला था, ऐसे बोला था।
खुश रहिए, खुश रहिए।